जानेंगे कि मानव में लैंगिक जनन कैसे होता है, क्योंकि जो पुष्प होते हैं तो उनमें तो होता ही है लैंगिक जनन, वो मैंने आपको बता दिया, आप चाहे तो पिछले video में जाकर देख सकते हैं। लेकिन जो मनुष्य होता है उनमें भी लैंगिक जनन होता है, क्योंकि इनमें एक लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। ठीक, इसमें लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है, इसमें आपको नर और मादा अलग-अलग दिखेंगे, क्योंकि इनके एक अलग-अलग होते हैं, नर और मादा दोनों अलग-अलग दिखेंगे। लेकिन जो पुष्प में होते थे वो तो एक ही में होते थे, जायांग और पुमंग, लेकिन यहाँ पर आपको दोनों अलग-अलग मिलेंगे। तो अगर जो इनमें जनन होने के लिए, इनमें जनन होने के लिए इनमें सबसे पहले इनके जननांगों का परिपक्व होना होता है, जननांगों का विकसित होना होता है। तो उसके लिए सबसे पहले क्या होता है कि सबसे पहले इंसान में जो जनन के लिए एक परिपक्व होते हैं, यानी puberty पीरियड, यौनारंभ। तो जब यौनारंभ होता है तो उसमें क्या होता है कि जो अगर जो मादा है तो उस मादा में अंडाणु का बनना शुरू हो जाता है, और नर है तो उसमें शुक्राणु का। तो इसमें इसमें वो जनरेटिव सेल्स भाग लेती हैं, जनरेटिव सेल्स, जनन कोशिकाएं। तो जो हमारी जनन कोशिकाएं होती हैं, जनरेटिव सेल्स, ये होती हैं जनन कोशिकाएं, जनरेटिव सेल्स, ये जनन कोशिकाएं होती हैं। तो ये जनन कोशिकाएं अपने आप को अर्धसूत्री विभाजन द्वारा, मैंने आपको बताया था शुरू में ही कि विभाजन दो तरह से होता है, समसूत्री और अर्धसूत्री। तो इनमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो जब अर्धसूत्री विभाजन होगा तो ये मान लीजिए यहां पर ये सेल है, जनरेटिव सेल्स, तो इसमें गुणसूत्र कितना होगा, छियालीस, इसके अंदर छियालीस होंगे, ये अपने आप को डबल करेगी, इसमें तेईस, इसमें तेईस, फिर ये अपने आप को डबल करेंगे, यहां पर ये चार सेल्स हो जाएंगी। और यही के द्वारा, यही जब इसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है तो इसमें हैप्लॉइड सेल बनती हैं, अगुणित कोशिका। अगणित कोशिका जब बनती हैं तो ये फिर बाद में शुक्राणु में बदल जाती हैं, शुक्राणु का रूप ले लेती हैं। यही होती हैं जनरेटिव सेल्स, ये होता है नर में। और जो मादा में होता है तो मादा में अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा अंडाणु का निर्माण होता है, ओवम का।
ओवम, अंडाणु का निर्माण होता है। तो जब इसमें ओवम का निर्माण हो जाएगा तभी तो होंगी, जब ये वाली सेल्स, ये गुणसूत्र इसके साथ मिलेगा तभी इनका छियालीस छियालीस पूरा होगा। इसमें भी तेईस है, तेईस तेईस तेईस, और इसके पास भी ये जो ओवम है, ओवम में भी अब यहां पर मान लीजिए कोई है पूरा का पूरा इसमें हुआ, फिर इसमें हुआ, इसमें हुआ, ये चार सेल्स बन गई। तो इन सभी में तेईस तेईस और यहां पर छियालीस था तो इसमें बढ़ गया। उसके बाद में ये इससे मिल जाएगा, ये इससे मिल जाएगा, ये इससे मिल जाएगा और ये इससे मिल जाएगा। इनके जब मिलेंगी तो इसमें तेईस और इसमें तेईस कितना हो गया, इनका पूरा हो गया ना फोर्टी सिक्स, छियालीस के छियालीस गुणसूत्र पूरे हो गए। तो इस तरह जब ये आपस में मिलती है, संलयन होती है, इनका फ्यूजन होता है, तब ये बनती हैं। लेकिन उसके पहले, उसके पहले यौनारंभ शुरू होता है। शुरू में अगर जो मादा है तो मादा में बारह से चौदह साल के बीच में, और अगर जो नर है तो उसमें चौदह से सोलह साल के बीच में होता है, उसमें चौदह से सोलह साल के बीच में होता है। ओके, और अगर जो, और यह पूरा पूरा का पूरा अगर जो ये मनुष्य में होता है, मनुष्य में, लेकिन अगर जो यह पूरी प्रक्रिया होती है तो मेल गैमेट और फीमेल गैमेट युग्मक होते हैं ये, तो इन्हें कहा जाता है गैमेटोजेनेसिस, गैमेट्स का निर्माण, गैमेटोजेनेसिस, ये होता है गैमेटोजेनेसिस जेनेसिस। लेकिन अगर जो यहां पर सिर्फ स्पर्म का निर्माण हो रहा है तो ये होता है स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस। और अगर जो ये मादा में हो रहा है अंडों का निर्माण, अंडाणु का निर्माण, तो ये होता है ओवाजेनेसिस। यह पूरी प्रक्रिया क्या कहलाती है, ओवाजेनेसिस। और जब यही अंडाणु और शुक्राणु मिल जाते हैं तब ये बना लेते हैं जाइगोट्स, ये तो अभी लैंगिक जनन के सिर्फ लैंगिक जनन के परिपक्व होने की बात हो रही है। तो अभी हम सिर्फ क्या पढ़ रहे हैं कि जनन होता कैसे है, उसमें जनन के पहले क्या क्या होता है, ठीक। तो उनमें जो होता है जननांग, जननांग उनमें होते हैं। अगर जो हम नर जननांग की बात करें तो उसमें आता है वृषण, टेस्टिस, टेस्टिस। जिन बच्चों को समझ में ना आ रहा हो कमेंट करें। नर जननांग का जो महत्वपूर्ण अंग होता है वो होता है टेस्टिस, और जो मादा में होता है वो होता है अंडाशय, ओवरी। जो नर जननांग होता है female reproductive, male reproductive system, जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है वो होता है टेस्टिस, नर का वृषण, टेस्टिस ये होता है, ठीक। तो ये होता है टेस्टिस। और जो मादा में होता है, मादा में होता है अंडाशय, ओवरी, ओवरीज होते हैं। तो इनमें क्या होता है कि जब ये अपने आप को विकसित करते हैं तो ये 12 से 14 साल के बीच में मादा में हो जाता है, मादा में विकसित हो जाता है। लेकिन जो अंडाशय होता है, तो जो अंडाशय है वो उस मादा के, जब वो मादा एक भ्रूण के रूप में होती है अपने माँ के गर्भाशय में, तभी इस अंडाणु का वहां पर विकसित होना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर जो यह है नर वाला वृषण वाला पार्ट, तो ये 14 से 16 साल के बीच में परिपक्व होता है। बनना तो वहां पर भी ये नहीं शुरू होता है, उसके बाद में यहाँ पर इसका निर्माण शुरू होता है गर्भाशय के बाद में। और जो ये है ओवरी, ओवरी का निर्माण तो गर्भाशय में ही हो जाता है। इसका निर्माण कब होता है? गर्भाशय में। और इसका निर्माण 14 से 16 साल के बीच में। लेकिन जब इसका निर्माण होगा, जब ये परिपक्व हो जाएगा, तो इसमें कुछ चेंजेस होते हैं, फिजिकल चेंजेस, भौतिक परिवर्तन आ जाते हैं, puberty पीरियड जिसे हम कहते हैं।
ये होता है puberty पीरियड, यौनारंभ शुरू होना। तो अगर जो एक नर में होता है तो उसमें क्या होता है, अगर जो ये उसका अगर जो विकसित हो गया है, उसका जननांग अगर जो विकसित हो गया है तो उसमें क्या होता है, उनके बाहों में, उनके यहाँ पर दाढ़ी और मूछ निकल आती हैं, ये होता है, उनके दाढ़ी और मूछ निकल आता है। उसके बाद में, उसके बाद में फिर जननांगों पर बाल निकल आते हैं, जननांगों पर बाल निकल आते हैं और आवाज का भारी हो जाना होता है। क्योंकि अगर जो कोई भी जननांग है, वृषण है, यहाँ पर टेस्टिस है, तो ये जननांग ही होता है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो इसके चारों ओर, इसके चारों ओर एक बाल आ जाते हैं और इसमें आपको बहुत सारे हार्मोन्स रिलीज होने लगते हैं। क्योंकि जब हार्मोन्स ही नहीं होगा तो ये अपने आप को परिपक्व नहीं कर पाएगा। चौदह से सोलह के बीच, चौदह से सोलह के बीच में ये परिपक्व हो जाता है और ये बीस साल तक, ठीक सोलह से बीस तक इसमें आपको बहुत ज्यादा, बहुत ही अधिक मात्रा में हार्मोन्स रिलीज होते हैं, बहुत ही अधिक मात्रा में हार्मोन्स का स्रावण होता है, रिलीज होता है। और अगर जो मादा में होता है, puberty पीरियड शुरू होता है तो इसमें बारह से चौदह साल में होता है, बारह से चौदह साल में होता है। तो इनमें क्या होता है, फिजिकल चेंजेस, इनमें आपको कुछ फिजिकल चेंजेस मिलेंगे जिस तरह नर में हो रहा था, तो इनमें भी जननांगों पर बाल आ जाएंगे, आवाज में शीतलता आ जाएगी, ठीक, आवाज में शीतलता आ जाएगी, पीरियड शुरू हो जाएंगे। जैसे ही इनमें अगर जो विकास हुआ तो इनमें पीरियड शुरू हो जाते हैं, जिसे हम महीना कहते हैं, तो वो शुरू हो जाता है बारह से चौदह के बीच में पीरियड्स। और जब इस ये पीरियड शुरू होता है तो जब शुरू होता है तब इसे हम कहते हैं रजोधर्म। जब पीरियड शुरू होता है तो उसे हम कहते हैं रजोधर्म। और जब ये पीरियड्स बंद हो जाते हैं, पीरियड्स जब बंद हो जाते हैं तो उसे कहा जाता है रजोनिर्वात। रजोधर्म यानी यौनारंभ सुनू, और ये रजो रजोनिर्वात, ये रजोनिर्वात यौनारंभ का बंद।
यौनारंभ का बंद, यौनारंभ का बंद हो जाना, ठीक। तो ये होता है रजोधर्म और रजोनिर्वात। तो जब इसमें होता है, लेकिन अगर जो यहां पर ये रजोधर्म और रजोनिर्वात ये शुरू तो हो जाते हैं 12 से 14 के बीच में, 12 से 14, लेकिन ये बंद कब होते हैं? बंद होते हैं 45 से 50 के बीच में। ये 14 से 12 साल के अंदर अंदर शुरू हो जाते हैं। अगर जो मादा का है तो ये मादा में होता है, ओवरीज का, ओवरीज का 12 से 14 साल में परिपक्व हो जाता है और रजोधर्म शुरू हो जाता है, पीरियड शुरू हो जाते हैं। और यहां पर जब ये बंद होता है तो ये 45 से 50 के बीच में, 45 से 50 के बीच में इस रजोधर्म का बंद हो जाता है। तो जब इसमें पीरियड्स नहीं होंगे, ठीक, पीरियड्स बंद हो जाएंगे, तब ये हो जाता है रजोनिर्वात। बात समझ में आ रही है ना कि रजोनिर्वात और रजोधर्म। तो जब ये शुरू हो जाता है ना, तभी क्या होता है कि नर और मादा अपने आप को एक दूसरे को खोजने लगते हैं, तुम मेरे साजन मैं तुम्हारी सजनी, तभी यह शुरू होता है। तो जब तक ये शुरू नहीं होगा, यौनारंभ शुरू नहीं होगा, तब तक साजन और सजनी नहीं हो जा, नहीं होंगे। और जब भी ये शुरू होते हैं ना, तभी होते हैं साजन और सजनी। वो उनसे मिलने की कोशिश करते हैं, वो उनसे। ये पूरा का पूरा होता है अंडाशय और इनका जननांग होता है। अभी तो मैंने आपको इतने ब-, इसके बारे में सिर्फ बताया है कि ये होता कैसे है। अब मैं आपको अगले video में बताऊंगा ये एक एक के बारे में, टेस्टिस के बारे में और अंडाशय के बारे में कि ये होते कैसे हैं और इसमें जनन कैसे होता है, स्पर्म कैसे मिलते हैं। ये सारी जानकारी आपको मेरे अगले video में मिलेगी। फिलहाल अभी आज के लिए इतना समझ लो कि होते ये कैसे होते हैं, कि इसमें यहाँ पर ये इसका निर्माण कैसे होता है और ये बनते कैसे हैं। जिन बच्चों को समझ में ना आ रहा हो कमेंट करें।
तो ये जो रजोधर्म होता है, रजोधर्म 12 से 14 के बीच में शुरू होता है और 45 से 50 के बीच में बंद हो जाता है, रजोधर्म और रजो निर्वात। और जैसे ही बंद हुआ तैसे समझ लो कि साजन सजनी अलग अलग। और जो इसमें है नर वाले में, जो नर वाले में होता है इसमें कभी बंद नहीं होता है, इसमें शुक्राणुओं का निर्माण हमेशा चालू रहता है, इसमें कभी नहीं बंद होता है। और जो अंडाशय है, अंडाशय 45 से 50 साल के बीच में ये बंद हो जाता है, यौनारंभ खत्म हो जाता है, पीरियड्स नहीं होते हैं, पीरियड्स बंद हो जाते हैं। लेकिन इसमें वृषण में, टेस्टिस में, नर वाले भाग में, मेल, मेल वाले में हमेशा बनता है, इसमें कभी भी नहीं रुकता है, इसमें ये बनता ही रहता है जब तक वो, वो नर है जिसमें है ये टेस्टिस, वो इंसान जब तक है तब तक ये बनता है। उसके बाद में अगर जो इसमें मादा वाले भाग में, मादा वाले भाग में जब तक है 45 से 50 साल तक चलेगा, उसके बाद में ये बंद हो जाएगा। शुक्राणुओं का निर्माण वृषण के अंदर होता है, टेस्टिस के अंदर। और जो अंडाशय होता है, अंडाशय में अंडाणु यानी ओवम का निर्माण होता है, इसमें स्पर्म का निर्माण होता है और उसमें ओवम का, ओवरीज में ओवम और टेस्टिस में स्पर्म। जिन बच्चों को अभी तक समझ में ना आया हो फिर से कमेंट कर दें। तो जो नर वाला भाग होता है, नर वाले भाग में यानी टेस्टिस में, टेस्टिस में ये कुछ इस तरह से दिखेगा, ये होता है सिस और ये दोनों होते हैं वृषण।
ये पूरा होता है पूरा नर जनन तंत्र। तो इसके अंदर स्पर्म का निर्माण होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस, जिसे हम क्या कहते हैं, स्पर्म का निर्माण। अभी मैंने क्या बताया था, स्पर्मेटोजेनेसिस। लेकिन अगर जो ये मेल गैमेट है, ये मेल गैमेट है ना, यहाँ पर गैमेट से तो बन रहे हैं युग्मक, इसमें युग्मक ही मिलते हैं। युग्मक को जो जीव द्रव्य है, साइटोप्लाज्म, युग्मक का जीव द्रव्य, ये होता है साइटोप्लाज्म, जीव द्रव्य। तो ये नर वाला है, तो नर वाला जब मादा से मिलेगा, मादा वाले से, उसके गैमेट के जीव द्रव्य से, उसके गैमेट के जीव द्रव्य से, तो इसे हम कहते हैं संलयन, युग्मकों का संलयन, diffusion of, fusion of gametes. जो युग्मक होते हैं गैमेट, यानी युग्मक गैमेट, तो ये गैमेट यहां पर ये दोनों गैमेट आएंगे, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट। तो ये जो होता है यहां से, यहां से निकलता है मेल गैमेट। और अगर जो हम मान लें कि ये होता है, ये होता है मादा जनन तंत्र, तो यहां पर, यहां पर ये वाला युग्मक यहां आएगा, यहां पर मिलेगा, तो यहां पर होता है संलयन यानी फ्यूजन। तो इसे हम कहते हैं फ्यूजन ऑफ गैमेट्स। तो इनके मिलने से जब युग्मक युग्मक मिलेंगे, नर युग्मक व मादा युग्मक, तो ये बनाएंगे युग्मनज जाइगोट्स। और ये जाइगोट्स, ये जाइगोट्स बाद में बदल जाएगा भ्रूण में। ये होता है युग्मनज, युग्मनज। और जब ये बाद में बदल जाएगा एम्ब्रियो में, भ्रूण में, तो यही भ्रूण, यही भ्रूण आगे चल के शिशु का निर्माण करता है, शिशु का निर्माण करता है। तो।